जीवन में आपकी महत्ता तभी बढ़ सकती है जब आपको स्वयं अपने महत्व का पता हो। एक बड़ी बात कही है मैंने। इसके लिए स्वयं को समझना होगा। जीवन को आगे बढ़ाने और उसके साथ सही कदम ताल के लिए खुद की पहचान इतनी आवश्यक है कि उसी से हमें अपनी क्षमताओं, अपनी सीमाओं, अपनी योग्यताओं, अपनी लिमिटेशन की भली भांति भान होता है। दुनिया में प्रत्येक व्यक्ति यूनिक है, प्रत्येक व्यक्ति मूल्यवान है। इसीलिए सभी को सम्मान के साथ व्यवहार करने और व्यक्त करने का पूरा अधिकार है कि हम वास्तव में कौन हैं। ज्यादातर हम अपने आप से ही अनभिज्ञ हैं। जब हम अपने बारे में अच्छा महसूस करते हैं तो हम प्रायः बेहतर निर्णय लेते हैं। अपने अनूठे और विशेष गुणों को अपनाना सीखें, अपने लिए खड़े हों और अपनी इच्छा अनुसार जीवन बिताएं। वो कोई काम ना करें जिसमें आपका मन नहीं लगता। Do what you like. अगर आप खुद को दूसरों के सामने कठपुतली बना देंगे, लोग अपनी सुविधा के अनुसार आपका उपयोग करेंगे। इस परिस्थिति में आप सामने वाले के द्वारा जब तक आपकी उपयोगिता रहेगी तब तक तो आपको इस्तेमाल करेंगे और बाद में दूध में मक्खी की भांति बाहर कर दिए जाते हैं। और जब तक हमें इसकी भनक लगती है बहुत देरी हो चुकी है। इसलिए अपने करीबियों के साथ व्यवहार पर सदैव दृष्टि बनाए रखिए कि सुख की अवस्था में और दुख की अवस्था में आपके प्रति उनका व्यवहार कैसा था। आप में इतनी क्षमता और बुद्धिमत्ता होनी चाहिए कि आप दूसरों का उचित आंकलन कर सकें और समय रहते उनके साथ जो हमारे रिलेशंस हैं उनकी समीक्षा कर कर उसी के अनुरूप उनसे दूरी या मेलजोल बढ़ाना चाहिए। जीवन में अधिक सहज महसूस करने के लिए भीतर और बाहर दोनों तरफ पूर्ण ध्यान दें। जैसे आप दूसरों के लिए किसी भी परिस्थिति में अपने साथ खड़े रहते हैं, वैसे ही अपने आप अपने लिए खड़े होना बहुत ज़रूरी है। जीवन में सदैव पॉजिटिव रहिए और कंटेंटमेंट की फीलिंग रखिए, तभी सकारात्मक और संतोषजनक रिश्ते बनेंगे जिसमें दोनों साझेदारों को पूरा महत्व और सम्मान दिया जा सकेगा। ऐसे संबंध जिनमें अपने व्यक्तिगत मूल्यों एवं आवश्यकताओं के अनुरूप समझौता न करना पड़े। आप स्वयं को पहचानें, तभी ये संभव हो पाएगा। धन्यवाद।